हेलो बच्चों कैसे हो आप लोग वेलकम टो इसरल्स दिस इस और वेरी ओन डॉक्टर अंशुमन अगरुवाल वन्स अगें तो बच्चों चेप्टर चल रहा है लोकोमोशन एंट मुवमेंट चिक है यूमन फीजिलोजी पूरी यूनिट बहुत इंपोर्टेंट है हर चेप से मैंस्कुलर सिस्टम बच्चों मसल के बार में पढ़ा था ठीज अपरेक्टायल का मैंकेनिजन क्या न होता होता है उसका स्ट्रक्चर क्या होता है वह सारी चीजें बच्चों मैंने काफी डिटेल में समझाया है एक बार यदि इसको conceptually जैसे मैंने आपको समझाया है समझ लिया आपने खुद सारी चीजे events एक बार अपने हाथ से बना कर देख ली revise कर ली बच्चो तो फिर जो muscle वाला पार्ट है इस chapter का उसमें कभी भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी फिर red muscle fibers, white muscle fibers के अंदर अपने differences देखे थे और ये भी conceptually देखे थे बच्चो रटे नहीं है अपने कोई सी भी चीज रटी नहीं है हर चीज को अपने conceptually समझने की कोशिश करी है और जहां जहांपर चीजे बहुत इंपोर्टेंट थी वो मैंने आपको मार्क करवा दी है बच्चों तो इसी तरह से जितना भी मैंने यहां पर लिखा था आपको हमेशा किता हूं में कि सिर्फ बेट कर वीडियो नहीं देखना है आपको जब भी आप इन lectures को follow कर रहे हैं तो साथ के साथ जो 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 चीजे ह हम बताते हैं आपको लिखते जाओ बच्चों उनको नोट डाउन करते जाओ अपनी अंसियाटी में जो जो चीजे हम मां कर रहे हैं हाइलाइट कर रहे हैं उनको आप भी हाइलाइट करते जाओ और मार्क करते जाओ फिर भी किसी कारण से यह किसी बच्चे का यह छूट ज जाएगा जैसे आज locomotion and movement हो जाएगा तो इसकी marked PDF आज आपको एप पर available हो जाएगी स्टार्ट करेंगे बच्चो skeletal system इस chapter का दूसरा पार्ट ठीक है skeletal system के अंदर बच्चो क्या-क्या include होता है तो skeletal system के अंदर हमारी bones और cartilages include होती है जो कि किस तरह का tissue है बच्चो special connective tissue की category में आती है बच्चो हमारा जो connective tissue होता है पर तो animal tissue के अंदर उसको हम दो category में divide कर सकते हैं तो connective tissue proper जो कि classical connective tissue होता है और दूसरा special connective tissue जिसमें हम दो तरह के connective tissue को include करते हैं एक तो blood जो कि liquid या fluid connective tissue है बच्चो क्यों क्योंकि उसकी जो matrix होती है plasma जिसको हम कहते है वो fluid होता है जिसमें उसके सारी cells और formed elements पड़े हुए होते हैं बच्चो WBCs, RBCs, platelets ठीक है लेकिन जो दूसरे type का special connective tissue है fluid connective tissue को छोड़ कर वो क्या होता है बच्चो skeletal connective tissue जिसमें bones औ matrix ज्यादा hard होती है बच्चो the former, former याने यहाँ पर पहले bone mention करी है the former has a very hard matrix due to calcium salts in it और बाद में मतलब cartilage and the letter has slightly pliable matrix due to conroitin salts तो बच्चो bone और cartilage में भी जो bone होती है उसकी matrix ज्यादा hard होती because of the presence of calcium, magnesium and other mineral salts सबस्यादा calcium salts होते हैं बच्चो यदि अपन bone की composition की बात करें तो बच की composition में हम कहा सकते हैं कि बई almost 52-60% तो क्या होते हैं बच्चो मिनरल salts होते हैं kalsyum और magnesium salts होते हैं बच्चो चीके इसके अलावा बच्चो यदि हम बात करें तो करीब-करीब 15-20% के आस्पास क्या होता है इंफएक 10-20% के आस्पास क्या होता है बच्चो पानी होता और करे करेब 22-25% क्या होता है बच्चो और गेनिक कंटेंट होता है चीक है तो यहाँ पर अपने को देखने को मिल रहा है पता चल रहा है बच्चो क्योंकि major component क्या है बच्चो mineral salts है जिसमें भी maximum क्या होते है बच्चो calcium salts होते हो इसी कारण से जो है इनकी matrix जो होती है काफी tough होती है क काफी rigid होती है बच्चो और यह हमें पता है बउन्स काफी hard होती है ठीक है because of this composition लेकिन बउन्स के comparison में काटिलेज की अपन बात करें बच्चो तो hyaluronic acid का जो amount होता है बच्चो वो cartilage में ज्यादा होता है in comparison to bone आगे बात समझ में तो pliable word यहां पर है pliable का मदब होता है relatively soft चीक है तो bone के comparison में cartilage की जो matrix होती है थोड़ी सी soft होती है बच्चो example से समझ सकते हो याद रख सकते हो बच्चो जैसा अपना ear पिना जो है इसके अंदर cartilage है तो क्या यह हड़ी के जितना strong है नहीं flexible है इसको मोड सकते है tip of nose यहां पर भी cartilage है बच्चो तो आप दवा सकते हो ठीक है तो cartilage bone के comparison में pliable होती है याने की थोड़ी सी soft होती है बच्चो शुरुआत में NCRT ने क्या बोला यहां पर कि skeletal system consists of a framework of bones and a few cartilages ठीक है skeletal system में हम क्या include कर रहे हैं हमने पहले ही बोलते हैं कि हम हमारी bones को cartilages को include करते हैं क्या काम है इनका फिर वो बता रखा है this system has a significant role in movement shown by the body imagine chewing food without jaw bones and walking around without the limb bones तो main काम क्या है हमारे skeletal system का जितने भी हम movements perform करते हैं वो perform करना चलना फिरना दोडना ठीक है खाने को चवाना इसके अलावा बच्चों पूरी body को एक support प्रवाइड कर रहा है bones और cartilage का ये framework तो ये functions होगे हमारे skeletal system के आगे बढ़ते हैं in human beings this system is made up of 206 bones important है बच्चों fact आ गया यहाँ पर पूछा जा सकता है total number of bones हमारी body में कितनी है ये हमें पता होनी चाहिए तो total number of bones कितनी है बच्चों 206 है लेकिन क्या at the time of birth भी इतनी होती है क्या before birth जब fetus का development हो रहा होता है मदर की uterus में क्या तब भी इतनी ही होती है वो चीज NCRT नहीं आप नहीं mention करी है लेकिन पूछी जा सकती है तो बच्चों उसको भी अपन mention कर लेते हैं चीक है उपर हमारे पास खाली जगए यहाँ पर हम लिख लेंगे तो बच्चों bones के दिए अपन बात करें तो total number of bones before birth मतलब जब बच्चा अभी मदर के uterus में है डवलप हो रहा है फीटल लाइफ में मतलब तो before birth बच्चों about 306 bones present होती है अब बच्चों जैसे जैसे development होता है कुछ bones आपस में fuse होकर एक single bone में तबदील होती जाती है convert होती जाती है ठीक है तो जैसे जैसे fusion of bones होगा number of bones कम होता जाएगा तो बच्चों birth तक आते आते कई bones fuse हो जाएगी और यह जो number है कितना रहे जाएगा approximately 270 रहे जाएगा बच्चों और फिर जब पूरा development हो जाता है हमारे skeletal system का बच्चों जो 18 साल के आसपास होता है तो बच्चों उसके बाद फिर एक adult में जो total number of bones होगी वो कितनी होगी 206 bones ही रहे जाएगी after future अब इसके बाद यह number or reduce नहीं होता है अब क्योशन में यह सिंपल क्योशन आ रहा है कि humans में bones कितनी होती है जब कुछ और mention नहीं कर रखा कि बिफोर बर्त नहीं पता रखा 8 birth नहीं आपको mention कर रखा तो फिर क्या मान के चलना है कि वो किसकी बात कर रहा है बच्चों adult की बात कर रहा है तो जब तक stage of life नहीं mention कर रखा है हम क्या मान कर चलेंगे क्या मान के answer देंगे बच्चों हम adult की हिसाब से ही answer देते हैं कहीं पर भी biology में इस तरह का कोई question आता है तो आगे बढ़ेंगे it is grouped into two principal divisions the axial and the appendicular skeleton बच्चों ये जो हमारा skeletal system है इसको हम दो categories में divide कर देंगे पहले इसको हम एक flow chart से देख लेते हैं समझ लेते हैं फिर आगे की पूरी कहानी देखेंगे NCRT क्या बोल रही है तो बच्चों हमारा जो skeletal system है humans का इसके अंदर total number of bones कित इसको हम दो पार्ट में divide कर सकते हैं कौन कौन से दो पार्ट में कर सकते हैं बच्चों एक तो होता है axial skeletal system या axial skeleton ठीक है दूसरा होता है बच्चों appendicular क्या भो लेंगे appendicular skeleton पहले मतलब समझ लो दोनों terms का axial skeleton का मतलब जो हमारी body की long axis longitudinal axis के along present है तो बच्चों हमारी जो longitudinal axis है हमारे head से toe की तरफ जा रही है ठीक है और इसके along याने की body के center में जो जो bones के और cartilages के components present है वो सब axial skeleton में आ जाएंगे सबसे पहले तो हमारी खौपड़ी याने की skull ठीक है तो क्या क्या आएगा बच्चों के अंदर सबसे पहले क्या include होता है हमारा skull उपर के पुरी खौपड़ी जिसमें हमारा cranium आ गया brain box जो हमारे brain को protect करके रखता है हमारे face की bones आ गई फिर बच्चों में ही हमारे middle ear भी आता है दोनों तरफ middle ear में छोटी छोटी-छोटी bones होती ही आपको पता है बच्चों जिन 206 की 206 हड्या हम पढ़ने वाले हैं आज कि वार आपकी लड़ाय हो जाती तो आप अपने दोस्ते कहते हो ना कि मैं तरी हड्यां तोड़ दूँआ तो अब उसको नाम गिना गिना कर और नमबर गिना गिना कर आप अपड्या तोड़ने की धंकी दे सकते हो तोड़ना में आप एक ही होती है जो भी एकजेल संक्टन के अंदर आएगी स्टर्णम फिर तीसरा पार्ट इसके अंदर अधर बच्चों एकजेल स्केल्फन में हमारी रिडर की हड़ी ठीक है जो बेक के बिलकुल सेंटर में होती है तो वर्टेब्रल कॉलम और एक पार्ट के वी और आगे sternum से जुड़ी वी है सारी की सारी नहीं उनकी भी detail आगे पढ़ेंगे तो अब भी सिर्फ इतना याद रख लो कि rips जो है वो भी excel skeleton के अंदर include होती है तो बच्चों ये जो चार चीजें हैं ये excel skeleton में आती है अब इसमें skull में कितनी bones होती है बच्चों NCRT ने तो mention कर रखा है आपको 22 लेकिन अभी अपन detail जब देखेंगे तो actually होती इसके अंदर कितनी है बच्चों 29 bracket में में लिख रहा हूँ 22 ठीक है फिर ये अपना mention भी कर लो कि ये NCRT ने एक line में कहीं पर mention कर रखा है अब आगे आजाएगी वो line ठीक single bone है बच्चों एक ही होती है whatever column के अंदर कितनी bones होती है 26 bones होती कैसे होती है अब आगे देखेंगे और ribs कितनी होती है 12 pairs होती याने कि total 24 होती है अब इनको आप total करो 29 plus 130 plus 26 कितना हो जाएगा 56 plus 24 कितना हो जाएगा 80 ठीक है तो बच्चों एकजेल स्केलेटन के अंदर कितनी total bones होती है total number of bones in the एकजेल स्केलेटन is 80 bones तो आउट ओफ 206 bones जो है हमारी बच्चों वो किसमें include होती है एकजेल स्केलेटन के अंदर include होती है अब बच्छा appendicular skeleton तो इसके अंदर कितनी bones हो जाएगी बच्छो 206 में से 80 हटा दो कितना बचेगा 126 bones appendicular skeleton के अंदर होती है अब इसमें कौन-कौन सी होती है वो भी देख लेते हैं बच्छो कौन-कौन सी bones include होती है वच्छो सबसे पहले appendages का मतलब समझ लेंगे appendages का मतलब हमारी body की axis से जो भी चीज़े बाहर की तरफ निकल रही है जुड़ी हुई है वो सब appendages है तो एक तो हमारे दो upper limbs हमारे हाथ हमारे दोनों पेर lower limbs यह हमारे appendages में आते हैं अब इनको हमारे axial skeleton से जोड़ने के लिए भी तो कुछ चीज़े हवा में तोड़ी लटके रहेंगे ठीके कोई वज़ा न हम उठा रहे हैं तो जब तक हमारा हाथ हमारे axial skeleton से नहीं जुड़ा हुआ होगा वो weight हमारी body के center पे transmit नहीं होगा transfer नहीं होगा उस गर्डल या bridge तो भई appendages को axial skeleton से जोड़ रहा है तो कायदे से ना तो वो appendicular skeleton का part होना चीज़े नहीं एक्जल skeleton का लेकिन study की simplicity के लिए क्या कर रहा है बाया protocol की हमने girdles को appendicular skeleton के अंदर include कर रहा है एक girdle तो हमारे upper limbs को हमारे axial skeleton से जोड़े का इसको हम केते है pectoral girdle या shoulder girdle pectoral क्यों केते हैं क्योंकि हमारे chest वाले पार्ट में shoulder वाले पार्ट में यहाँ पर pectoralis major और pectoralis minor muscles होती बच्चे उनके नाम से pectoral girdle नाम दे रखा है shoulder girdle भी केते हैं क्योंगी कंधा बना रहा है चीक है इसी तरह से हमारे पेरों को हमारे एकजल skeleton से जोडने का काम जो girdle करता है उसको hip girdle केते हैं क्योंकि hip joint बन रहा है यहाँ पर उसी को हम pelvic girdle भी केते हैं क्यों क्योंकि यह जो belt बांदने वाला region होता है इसको हम pelvic region भी बोलते हैं बच्चो तो girdle भी किसमें इंक्लूड होगे यह appendicular skeleton में तो बच्चो इस तरह से हमारे अपर लिम्स होते हैं कितने अपर लिमस हमारे दो अपर लिमस हैं हर अपर लिम्स में 30 बोन होती है बच्चो जचों दोनों में मिलाकर कितनी हो जाएगी 60 bones हो जाएगी इसी तरह से बच्चो हमारे दो lower limbs से दो pair है हर एक pair में भी 30 bones है बच्चो तो total मिला कि दोनो lower limbs में भी कितनी हो जाएगी बच्चो 60 bones हो जाएगी फिर मैंने क्या वहला था girdles पिंक्लूड होते हैं बच्चो तो पेक्टोरल गर्डल जिसको हम शॉल्डर गर्डल भी कहते हैं बच्चो चीक है अभी सिर्फ इसमें number of bones लिख लो आप ठीक दो इधर होती है दो इधर होती है तो टोटल कितनी हो गई चीक और बच्चो फिर पहलवे क्या हिप गर्डल इसमें दोनों तरफ एक एक बोन ही होती है तो टोटल कितनी हो जाएगी बच्चो टू बोन्स विल भी देर अब इसको प्लस करो आप 60 प्लस 60 120, 124 प्लस 2 126 तो बच्चो टोटल नंबर ओफ बोन्स इन दी अपेंडिकुलर स्केलेटन इस 126 दोनों को जोड़ दोगे कितनी हो जाएगी बच्चो तू हंड़ेड इन सिक्स बोन्स हो जाएगी सबसे इंपोर्टेंट फ्लो चार्ट यह यह ए इतलिस्ट इतना त दूसरी तरफ नंबर्स देदेंगे आपको मेच करना होता है ठीक है तो यह टेबल तो हो गई अपने एक बार डिवीजिन कर दिया हमारे स्केलेटन सिस्टम का अब हम आगे बढ़ सकते हैं बच्चो तो एंसी आटी भी वही बोल रही है जो हमने अभी यहां पर देखा है अब पहले इंसी आटी ने एक्जिल सकेलेटन को एक्सप्लेन करा है फिर बाद में अपन भी वही करेंगे पहले एक्जिल सकेलेटन की बात कर लेते हैं कितनी होती है बच्चो 80 बोन्स मैंने आपको बता दिया कहां पर प्रेजेंट होती है along the main axis of the body that is longitudinal axis of the body now क्या क्या include होता है skull देख लिए हमने vertebral column ये भी लिख लिया था इस टर्णम होता है और ribs होती ही बच्चों चीक है constitute the actual skeleton सबसे पहले बात करी है बच्चो इसकल की ठीक है skull is composed of two sets of bones अब इसने वोला है कि बेसकल में दो तरह की bones include होती है एक तो cranial और दूसरी facial that totals to 222 bones important है mark कर लो बच्चों क्यों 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 कि यहां पर थोड़ा सा गड़बर जाला है क्या है अभी देखेंगे हम चीक है आगे देख लते हैं पहले कि cranial bones are cranial bones इसमें से कितनी होती है eight in number कौन-कौन सी होती है बच्चों देख लते हैं यहां पर तो बच्चों यहां पर खौपड़ी इसकल आपको बता रखा है अब हमारा जो cranium होता उपर-उपर का धकन बच् बच्चों लेकिन यह एक ही होती है इस तरह से тьर के फिर बच्चों мें इस तरह से उपर एक इधर और एक इदर क्या होती बच्चों कितनी होगे बच्चों दो होगई फिर इधर एक इधर और एक इदर क्या होती बच्चो temporal bone जिसको हम कनपटी केते हैं movies में देखते हो नबन्दूक तान दी कनपटी पए तो वो कनपटी क्या है आपकी temporal bone है बच्चो ठीक है तो इधार एक temporal इधार एक temporal दो तो केटीनी हो गई एक frontal फिर बच्छो पीछे की तरफ इधर यह वाली बोन क्या होती है उक्सिपिटल बोन इसको हम कहते हैं तो अभी तक कौन-कौन सी अपने देख ली बच्चो अब यह तो छही हो रही है लेकिन करेनियम में तो कितनी है आठ बोन से तो बच्चो यह जो 6 है यह तो हमें उपर से दिख सकती है सुपरफीशल है यह तो लेकिन दो बोन से इसी है क्रेनियम में जो उपर से नहीं दिखती है सुपरफीशली प्रेजन नहीं है डीपली प्रेजन्ट है अंदर कहां प्रेजन्ट है फ्रंटल बोन के पीछे की तरफ तो frontal bone के थोड़ा सा पीछे दियापन चलेंगे तो पहले जो अपने को bone मिलेगी जस्ट हमारी आँखों के पीछे वो होती है बच्चो ethmoid bone चिक और उसके थोड़ा और पीछे चलोगे तो फिर कौन से मिलेगी बच्चो sphenoid bone ठीक है ये दोनों भी किसमें include होती है ये भी सकल में include होती है आगे बच्चो बात समझ में तो simplicity के लिए मैं यहीं पर आपको लिख कर दे देता हूँ बच्चों कि आपकी skull bones में जो cranial bones है उनमें कौन कौन सी bones include होती है और उनका number कितना कितना होता है तो इसकल मैं अपन cranium की बात कर रहे हैं भी सिर्फ तो cranium में बच्चों frontal एक होती है फिर prital दो होती है temporal अगें दो होती है बच्चों occipital एक होती है बच्चों फिर ethmoid एक होती है बच्चों और sphenoid ये भी एक होती है टोटल कितनी हो जाएगी बच्चों 8 bones ठीक है तो यहाँ पर तो NCRT सही है कि बच्चों क्रेनियम में 8 हड़ियां 8 bones present होती है फिर बच्चों क्या काम है इन cranial bones का यह सबको पता है कि brain को protect करती है अब face की बात करेंगे अपन तो facial bones कितनी होती है हमारा face वाला जो पार्ट है तो क्रेनियम होगा इसकल में face भी आ रहा है तो बच्चों the facial region is made up of 14 skeletal elements which form the front part of the skull 14 हड़ियां होती है अब यह 14 हड़ियां कौन सी होती है NCRT ने सारे नाम आपको नहीं दे रखे हैं जो दे रखे हैं वो तो अपन यहाँ पर देख लेते हैं बच्चों चीक है लेक्राइमल बोन आपको दे रखा है इसको अलग कलर से कर लेते हैं ताकि अपनों पता रहेगा कि भी अपन यह facial bones की बात कर रहे हैं तो blue color वाली facial bones होगी lacrimal bones lacrimal bones किदर होती बच्चों जस्ट आपकी आँखों का जो inner corner है यहाँ पर एक छोटी सी bone इदर है एक छोटी सी bone इदर है इनको हम lacrimal bones केते हैं total कितनी होगी दो ठीके तो यह these are two in number फिर nasal bone बच्चों तो आपकी नापकी जो slope है इसका जो upper part है इदर एक nasal bone इदर एक nasal bone है तो nasal bones भी कितनी होगी बच्चों दो अब यही पर इन nasal bones के थोड़ा सा नीचे एक और तरह की bone से एक इदर एक इदर जो यहाँ NCRT ने mention नहीं कर रखी है बच्चों उनको भी अपन यहाँ पर mention कर लेते हैं उनको अपन कहते हैं बच्चों inferior inferior nasal bone का और यह पर कितनी होती है दो होती है एक right में और एक left में ठीक component दिखेगा मिलेगा बच्चों इनको हम zygomatic bones चीक bones केते हैं girls make up के दोरार इनका काफी use करती है इनके उपर वो जो कुछ भी make up का समाल लगाती तो उससे prominent हो जाते हैं चीक उनके है ना तो cheek bones या zygomatic bones इनको cheek bones भी बोला जाता है यह भी दो होती है बच्चों एक इधर एक इधर दोनों यहां पर बीच में joint बनाती है फिर बच्चों lower jaw bone ठीक है mandible तो यह जो मैं बोल रहा हूँ बच्चों इसमें मेरा lower jaw ही move कर रहा है इस तरीके से तो यह जो mandible ही एक single bone है है बच्चों यहां पर इस जगह पर temporal bone जो थी बच्चों मारी इधर है एक और इधर है एक इसके साथ joint बनाती है और इस तरह से पूरी एक bone present है एक ही टुकड़े में present है single bone है mandible याद रखना mandible दो नहीं होती है star mark कर लो तो कितनी होगी बच्चों अभी तक face में bones दो प्लस दो चार दो छे दो आठ दो दस और एक ग्यारा अभी भी तीन bones missing है अब वो तीन bones कौन कौन सी है मैं आपको बताता हूं बच्चों एक bone तो है warmer bone warmer bone कहा होती है बच्चों हमारी जो nose है इसमें दो chambers है एक right nasal chamber एक left nasal chamber इन chambers को बीच में से कौन separate कर रहा है बच्चों nasal septum मतलब एक wall separate कर रही है जिसको हम nasal septum कहते है अभी जो nasal septum है न बच्चों इस nasal septum के अंदर क्या-क्या है वो यहाँ पर लिख लो इस nasal septum में दोनो component present होते हैं क्योंकि आता है बच्चों कि जो nasal septum है वो किस-किस का बना हुआ है एक तो bone का बना हुआ है बच्चों और इसके अंदर bone कौन सी होती warmer bone उसको हम कहते हैं कितनी होती नंबर में एक ही होती है बच्चों और दूसरा component क्या होता बच्चों नेजल septum में cartilage present होती है और वो भी कौन से टाइप की होती है बच्चों हाई-लाइन cartilage टाइपस ओफ काटिलेज आप पढ़ते हो कहां पर animal tissue वाले chapter में पढ़ते हो बच्चों है ना इंक्लूड होगी तो 11 तो वहाँ पर अपने लिख ली एक ये 12 होगी अभी भी दो बच्च रही है अब यह दो बॉन्स कौन सी बच्चों यह आप पढ़ते हो कि हमारी जो बकल केवेटी है इसका रूफ कौन बनाता है पैलेट पैलेट में आगे वाला इंटीर पार्ट किस में बॉन होती है पैलेटाइन बॉन और वो पैलेटाइन बॉन्स भी दो होती है नंबर में तो यहीं पर अपन प्लस कर लेंगे बच्चों पैलेटाइन बॉन्स भी किस में आएगी फेशल इसकल में आती है फेशल बॉन्स में आती है पैलेटाइन बॉन्स कितनी होती है ब पेर में है और दो केसी है बच्चों अनपेर्ड होती है इनको एक अलग कलर से माक करके रखलो आपको याद रहेगा एक तो मेंडिबल अनपेर्ड है बच्चों और दूसरी वोमर अनपेर्ड है इस तरह से टोटल 14 बोन्स आर प्रेजेंट इन आर फेस तो चोदा तो फेशल प्लस आठ क्रेनिल बॉन्स इसी तरह से इंसी आटी ने यहां पर क्या बोल दिया कि हमारे स्कल में कितनी बॉन्स होती है बाइस होती लेकिन यह गलती कर गई इंसी आटी की बही जो मिडल यह है हमारा यह जो है बच्छो तीन पार्ट में डिवाइड होता है बाओ जो दिख़ रहा है यह पिना और और अरेटर केनाल फिर बच्छो मिडल यह फिर इंटरनल यह जो मिडल और इंटरनल यह वाला पार्ट ए वह टेंपरल बॉन्स के अंदर प्रेजन है और उसमें मिडल इय में बही दोनों तरफ पीन तीन च्छटी-छटी हड्यां होती ह उनको भी तो आप स्कल में कॉपड में इंक्लूड करोगे, वो क्या हवा में लटक रही है, या क्या वो गर्दन के नीचे है, नहीं है न, है तो उपर ही, हेड वाले रीजन में ही, तो वो भी तो इंक्लूड होगी, तीन इदर तीन इदर छेव हो गई, टॉटल इसकल बोन्स तो टुटीन नाइन होती है, ठीक है बच्चों, यहाँ पर यह तो लिख दिया है, इसने कि भी हायओड होती है, लेकिन यह नहीं लिखा कि बई, अपन जब टॉटल लाउट करेंगे, तो फिर इसके वरे से 29 हो जाएगी, जबकि खुद के रही कि स्कल का पार्ट है, अभी देखना आगे आ जाएगा, तो बच्चों, यहाँ पर NCRT क्या के रही है, अ सिंगल यूशेप, हायओड का शेप कैसा होता है, यूशेप के होती, बच्चों, जो पीछे ओक्सिपिटल बोन होती है, उसमें दो प्रोसस निकले वे होते हैं, ठीके, दो प्रोट्रूजन्स निकले वे होते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, बच्चों, कॉंडाइल्स, ओक्सिपिटल कॉंडाइल्स, और इक इसके साथ जोइंट बनाते हैं, बच्चों, हमारी रीड की हडडि की सबसे उपर की जो वर्टिब्रा होती है, जिसको हम कहते हैं, चीके, बच्चों, उसके साथ जोइंट बनाते हैं, आगे बात समझ में, उसको हम एटलस कहते हैं, बच्चों, तो यहाँ पर जो जो जोइंट बनेगा, बिट्वीन दी स्कल, यहाँ पर लिख लो, चीके, तो जोइंट बिट्वीन, जोइंट, बिट्वीन, स्कल, एंड, वर्टिब्रल कॉलम, क्या कहिलाता है बच्चों, एटलांटो, ओक्सिपिटल, जोइंट, क्यों, क्योंकि एक तो ओक्सिपिटल बोन जो हमारी पीछे वाली क्रेनियल बोन, उसमें दो प्रोसस हैं, वो किसके साथ जोइंट बना रहे हैं?, हमारी वर्टिब्ल कॉलम की पहली WERTIBRा के साथ, पहली हडडी के साथ, जिसको हम एटलस बोलते हैं, या C1 भी बोलते हैं, C1 क्यों हम बोलते हैं?, अभी आगे आ जाएगा, चीक है, अब क्योंकि, हमारे स्कल् होता है तो यह तो बात होगी बच्चो किसके सकल की अब सकल के बाद एक जिल्सकेव में जो दूसरा कॉंपनेंट होता है वह कौन सा है वर्टीब्रल कॉलम अब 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 आपको थोड़ी देर पहले ही अपने जो flow chart बनाया तो उसमें बताया था कि वर्टिब्रल कॉलम में कितनी हड्डियां होती है total 26 हड्डियां होती है serially arranged sequence में arranged होती है बच्चों एक की नीचे एक arranged होती है इनको हम क्या बोलते हैं वर्टिब्रा बोलते हैं क्या बोलते हैं बच्चों वर्टिब्रा बोलते हैं तो आर वर्टिब्रल कॉलम is formed by 26 serially arranged units called vertebrae and is dorsally placed पीछे की तरफ है बच्चों हमारी है पीठ की तरफ होता है तो इसको highlight भी कर लाते हैं अपन तो आर वर्टिब्रल कॉलम is formed by 26 serially arranged units called vertebrae and is dorsally placed कहा से कहा तक extend करता है बच्चों इट extends from the base of the skull अभी अपने देखा था इसकल इसके साथ जोइंड बना रहा थी यहीं से चालू हो गया and constitutes the main framework of the trunk कहा तक जाता है बच्चों अपने hip तक जाता है यह तो हमारी जो वर्टिब्र कॉलम है हमारे skull के base से जहां पर हमारी hairline खतम होती वहीं से चालू हो जाता है और हमारे hip तक extend करता है बच्चों ठीके अब इच वर्टिब्रा is a central hollow portion through which the spinal cord passes अब इसको देखने के पहले तो हम यह देखेंगे कि हमारे वर्टिब्र कॉलम में यह वर्टिब्रा होती कितनी है वो यहाँ पर दे रखा NCRT नहीं तो बच्चों यहाँ पर देखो यह आपको लेटरल वीव दे रखा आगे नहीं तो मैं ऐसे खड़ा वाओं तो फिर यह वर्टिब्र कॉलम ऐसी देखेगी यह पीछे सारी की सारी वर्टिब्रा है बच्चों सबसे पहली वर्टिब्रा सर्वाइकल वर्टिब्रा फरस्ट के लाएगी तो हमारा जो गर्दन वाला पार्ट है बच्चों इसमें जितनी भी वर्टिब्रा होती है उनको हम सर्वाइकल वर्टिब्रा कहते हैं कितनी होती है वो दे आर सेवन इ इन नमबर ठीक है इनको हम नाम कैसे देते हैं सी वन से लेकर सी सेवन गोल दोगे आप ठीक है बच्चों फिर जो हमारा अपर बेक वाला रीजन है पीट का उपरी भाग इसको हम थोरेक्स रीजन केते हैं तो इस वाले रीजन में जो वर्टीब्रा होगी वो क्या किलाएगी और यह कितनी होती बच्चों बारह होती है तो वन टू थी पॉर पाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन च्वेल चीक है तो बच्चों बारह वर्टीब्रा यहां पर नम्बरिंग में भी गलती गर रखें कोई बात नहीं अपन बारह माल लेते हैं माल लो माल है क्योंकि इनको हम लिखते हैं टीवन से टीवल कितनी होती है टोटल बारह फिर बच्चो जो लोवर बेक वाला रीजन है हमारी पीट का निचला भाग जो हम लमबर रीजन कहते हैं तो इसमें वर्टीब्रा होती है यह कितनी होती है बच्चों थीज are what these are five in number इनको हम लिखते हैं L12 L5 उसके बाद बच्चो जो हमारा hip वाला पार्ट है उसमें actually fetal life में तो एक तो sacral vertebra होती ही जो 5 होती है लेकिन adult में ये fuse हो जाती है और एक single bone मनाती है जिसको हम कहते हैं sacrum तो cervical 7 होगे thoracic 12 होगे number 5 होगे बच्चो उसका sacral vertebra एक fuse डिसले लिख रहता है कि पहले ये 5 में divided थी बाद में एक में fuse होगे बच्चो तो ये जो sacrum है इसको हम कैसे लिखते हैं दो तरीका है या तो 1 लिख दो और 5 लिख के bracket लगा दो 5 लिख के bracket लगाने का मतलब है कि ये fuse होगी और represent कैसे करेंगे इसको या तो S1 या फिर इस तरीके से इसका मतलब अब ये एक बोन के form में present है पांच थी तो अब वो fuse हो चुके इसलिए अपने bracket लगा दिया और last बच्चो लास्ट पार्ट जो होता है अपनी vertebral column का वो अंदर की तरफ मुड़ावा होता है जिन में tail होती है न जिन animals में बाहर की तरफ होता है बच्चो टेल बोन इसलिए इसको कहते हैं इसी से फिर आगे tail निकलती है लेकिन अपने में पूंच नहीं है होती और ये बाहर निकली भी होती तो बेठने में कितनी तकलीफ होती समझ सकते हो तश्रीफ रखना मुश्किल हो जाता आप लोहों के लिए तो बच्चो ये जो कोकिक्स है लास्ट वाली बोन ये भी अंदर की तरफ मुड़ी होई है अब इसमें भी एक्च्वली यदि अपन फीटल लाइफ की बात करें तो बच्चो ये एक नहीं होती ये भी डिवाइड़ होती है चार बोन्स में डिवाइड़ होती लेकिन बाद में वह भी फ्यूज राती है तो इसी लिए इसको अपन क्या लिखते हैं बच्चो यूज नहीं कर सकते तो सी ओ कर दिया यहाँ पर डिफ्रेंशियेट करने के लिए तो इस तरह से टॉटल ट्वेंडे सिक्स होती है तो वर्टेबल कॉलम का जो फॉर्मूला होता है वो पूछा जाता है बे कितनी वर्टेब्राव्ण को आप कैसे लिखोगे सरवाइकल कितन सेक्रम को आप कैसे लिख सकते हो पांच के फूजन से बनिए और कोक्सीजल को कैसे लिख सकते हो चार के फूजन से बनिए इस तरह से भी इसको लिखा जा सबता है बच्चों आगई बात समझ में किसी तरह की कोई दिक्कत कोई कन्फूजन नहीं है ना आगे बढ़ते हैं ठीक है बच्चों तो ये तो बात होगी कि भी कौन-कौन सी वर्टीब्रा प्रेजेंट होती है वर्टीबल कॉलम में कहां से कहां तक एक्स्टेंट करती है फिर आगे न्सी आटी क्या के रिए बीच वाला पाट देख लेते हैं पहली सर्वाइकल वर्टीब्रा को हम क्या बोलते हैं बच्चों जो C1 वर्टीब्रा होती है यहां लिख देता हूँ मैं याद रखना C1 के लाती है बच्चों एक्सिस इंपोर्टेंट है दोनों के नाम पता होने चाहिए आपको इनको इंपोर्ट अलग से अपन स्पेशल नाम दे रहे हैं C1 एटलस के लाती है C2 एक्सिस एटलस उक्सिपिटल कॉंडाइल्स के साथ जोइंट बनाती है एटलांटो उक्सिपिटल जोइन अतला एक तरह से हमारा पूरा जो स्कल है हमारी जो खौपड़ी वो वर्टिबल कॉलम के उपर रखी हुई है बच्चों है ना C1 से जुड़ी हुई है प्लस जितनी भी बच्चों ये वर्टिब्रा है ना इन सब का जो major portion होता है ये वाला portion body वाला portion इसको बच्चों अपन कहते हैं इन सब के जस्ट पीछे की तरफ एक hole होता है और ये एक की नीचे एक arranged है पीचे एक और पार्ट निकलता है रोड लाइक नर्वस टीश्यू का बनावा उसको हम किते हैं इस नियूरल के नाल के थूपास होती है जो हमारी वर्टरबल कोलम के बीच में प्रेजेंट है वही चीज यहां पर आपको इंस्याटी ने मेंशन करें तो इच वर्टीब्रा इ ہے और सush held और यहीं इस पाइनल नाल slept हमारी यहीं के डिफरेंट पार्स में जाकर इंफोमेशन को करने का का म करती है ओधने करने का हातोंropriffe जाती है पेरों में भी जाती है ये साईटों चीक्रें तो केसे निकलती है यह साइट से जर्प तो सबीच आप होता है इंसकी कर की नहीं करका is cuma two T have tooth attitude position की बनीविये बोन की बनीविये वचों इनके बीच में कुम्षन सोफ्ट गदी लाइफ गदी होती ही न कुछ तक या मटीरल होता है बच्चों एना किसका काम करेगा स्प्रिंग उसका काम करेगा शोक electoral होते हैं उसका काम Technical तो मानलो हम जम्प कर रहे हैं बच्चों यहां तो मैंने अभी फ्लोर पर ही जम्प कर रहा है मानलो किसे ने एक मंजल से छलांग लगा दी अब जब वो नीचे कूदेगा सर के बल नहीं पेरों के बल बोल रहा हूं तो बच्चों जब वो लेंड करेगा अपने पेरों पर त ते लेकिन क्योंकि हर दो वरटिब्रा के बीच में soft Cushion इसको करने इंटर्वर्टेब्रल डिस्क T इंतर याने बीच में इंटर वर्टिब याने दो वर्टिबरा के बीच में डिस्क लैक स्ट्रॉक्चर प्रिजेंट ए इलास्टिक का बना होता है फाइब्रस का थिलेज भी ये इसके अंदर से एक रस चुना उंगे इसकी वजह से एकदम से हमारी हुटिबरल को देमिज नह सिना सदल गोग, अगे बात करेंगे यहाँ पर कुछ बीचनल पर सुन इतना याद रखे लो व्हाँ आप यहाँ पर ठीके इसके लावा एक और चीज जो यहां पर इसी नहीं दे रखे, लेकिन है याद रख सकते हैं कि हमारी जिए गजो Waarट्थेबल column है यह तो बिल्कुल center में हमारे back के center में होनी चाहिए लेकिन इसमें कुछ curvatures है जब literally आप देखोगे तो बच्चों garden वाले region में तो यह थोड़ा सा अंदर की तरफ है फिर upper back में बाहर की तरफ निकली वी है फिर lower back में अंदर गुसी भी है और फिर hip में बाहर निकली हुई है बच्चों देखा होगा है पीछे से कॉनकेव है हिप वाला region जो है सेक्रल करवेचर वह बाहर निकला हुआ याने की कॉनवेक से बच्चों आपस दिरान पोर करवेचर अब कई बार बच्चों इन करवेचर में डिफेक्ट आ जाता है आपने देखा होगा कई बार कुछ लोगों में वर्टिबल कॉलम का डिफेक्ट होTा है और जो अपर बेक इस पहला आपको याद रखना है बच्छो काइफोसिस काइफोसिस इसको हम हंचबेक भी कहते हैं बच्छो वर जिसको हम केते हैं ठीके तो यहां पर क्या हो रहा है थोरे सिक करवेचर जरूरत से ज़्यादा बाहर निकला हुगा है जौड से ज़्यादा यह कर वेचर दूसरा डिफेक्ट है बच्छो लॉरसिस इसको का हम रिे श्यादा होता है उनमें और दिरे कर वेचर आंदर भुच जाता है ज़ादा निकले हैं आठ लॉरणуз निक़े है यह जरूरत से जादा अंदर गुसावा होता है तो करवेचर है यह इसकी बढ़गी यह इसकी जरूरत से जादा आए एक अबनॉर्मिल्टी के लाएगी यह लॉडोसिस हैं काइपोसिस एक और चीज जो आप से पूछी जा सकती है यहां पर वो क्या है बच्चो स्कॉल्योसि अना तो लैट्रल डेविएशन साइड़वेज डेविएशन वह वैसे होता हमारी सेंटर में हैं पूरी की पूरी असा तरह से सीधी है लेकिन यह यह राइट में या लफ्ट में ठीक है देविएट हो जाए इस तरीके से तो उसको हम कहते हैं स्कॉलियोसिस उसमें फिर जो पॉस्चर है वो सीधा नहीं रहेगा एक तरफ टिल्ट हो जाएगा है ना यदि इधर है तो ऐसे हो जाएगा इधर डेविएटेड है तो ऐसे हो जाएगा और आदमी लंगडा कर भी चलेगा टेडा चलेगा ठीक है तो इसका मदब वर्टेबल कॉलम का जो शेप है और स्ट् कोलम की और देख लेते हैं क्या के रही एंसे आटी बच्चों यहां पर तो बच्चों ज्यादा तर में में जो नंबर ऑफ सर्वाइकल वर्टेब्रा है यह कितना होता है सेवन है कुछ एक्सेप्शन है बच्चों जैसे सीखा होती है उनमें सेवन नहीं होता तो मॉस्ट अगे देख लेंगे ठीक है तो इस टानाम फ्लेट बॉन है फ्रंट में प्रेजेंट है बच्चों इससे आगे रिप्स जुड़ी होती सारी की सारी रिप्स नहीं जुड़ी होती से लेकिन कौन सी होती है भी हम आगे देख लेंगे ठीक है तो इस टानाम फ्लेट बॉन on the ventral middle line of thorax sternum में जो एक चीज़ आप याद रख सकते हो बच्चो वो क्या है कि sternum का जो lower part होता है बच्चो यह pointer यह दो को यहाँ पर इस तरीके से है न यह part क्या किलाता है बच्चो कई बार पूश लेते हैं इसका नाम zeephoid process क्या कहते हैं इसको हम zeephoid process और इस standum से क्या क्या जुड़ा हुआ होता है यह भी देख रोए एक बात तो एक तो रिप्स मेंना आपको बताए दिया था बच्चो है ना directly इससे first seven pairs of ribs जुड़ी भी होती है इसके अलावा इससे क्या जुड़ा होता है बच्चो हमारी जो polar bone होती है यहां पर जिसको हम कहते हैं इनर एंड वह किससे जुड़ा होता है वह इस्टव से एक लेविकल इधर और एक लेविकल इधर जुड़ी हुई होती है ठीक है बच्चो यह आप से पूछा जा सकता है विससे जुएंट्स में आ जाएगा फिर आगे बात करते हैं तो अब एक्जेल स्काल्ट में सर्फ एक कॉम्पोनेंट रहे गया देट इस वाट रिप्स कितनी होती है बच्चो यह तैरा ट्वेल्फ पैर और जिएप आती है कनेक्टे डॉर्स यह पीछे तो किस से जुड़ी है बच्चो वर्टेब्रल कॉलम से जुड़ी है और आगे ये पीछे वाला surface जो vertebral column से जुड़ता है ये आगे वाला है जो sternum से जुड़ता है बच्चों तो पीछे वाला जो end होता है हमारी rib का उसमें दो process होते हैं और इसी लिए हमारी ribs को हम क्या केते हैं बच्चों by cephalic ribs cephalo refers to head और यहाँ पर head दो parts में divided है तो by refers to two तो by cephalic ribs केते हैं ये तो पीछे किस से जुड़ेगा बच्चों वर्टेबल कॉलम से आगे वाला जो part है बच्चों ये भी directly sternum से नहीं चुड़ता आगे वाले part में क्या होता है बच्चों जो ends होते हैं जो directly जब sternum से जुड़ेगा वो end किसका बना होता है बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हो दो कलर में है यहाँ पर तो यह येलो कलर बना रखा है एंसे आटी ने फिर वाइट कलर दे रखा है तो यह जितना भी वाइट कलर वाला पार्टी यह cartilage का बना हुआ है directly bone sternum से नहीं जुड़री directly rib जो है वो sternum से नहीं जुड़री एक cartilage के थ्रू जुड़री है और जो cartilage rib को sternum से जोड़ती है उसका हम कहते है बच्चों जुड़े हुए हैं बच्चों और इसलिए इन रिप्स को हम केते हैं बच्चों ट्रू रिप्स क्या कहेंगे ट्रू रिप्स लेकिन इसके बाद बच्चों जो आठ नो दस तीन यह है इनको हम केते हैं false ribs आठ से दस वाली क्यों क्योंकि बच्चों यह directly sternum से नहीं जुड़ती इनकी costal cartilage पहले 7th की costal cartilage से जुड़ जाती है और फिर ultimately एक पर से indirectly इनका communication sternum से हो रहा है और last की जो दो है बच्चों यहां पर आप देखोगे 11th and 12th इनको था हम केते हैं floating ribs क्या केते हैं बच्चों floating ribs केते हैं क्यों क्योंकि इनका आगे वाला end कहीं पर भी नहीं जुड़ा हुआ floating है free है बच्चों तो पीछे तो सारी का सारी variable column से जुड़ी वी है और कहां से कहां तक जुड़ी वी है T1 से T12 तक 12th थोरेसिक vertebra है हर थोरेसिक vertebra से एक rib जुड़ी होती है एक इदर एक इदर याने की 12 pairs तो 12 pair of ribs के लिए 12 थोड़े से वर्टिब्रा होगे पीछे तो कोई संकटी नहीं है आगे क्या याद रखना है first 7 pair of ribs तो sternum से जुड़ी होती है directly उनको true ribs केते हैं क्योंकि वो पीछे vertebral column से जुड़ी है आगे sternum से जुड़ी तो उनको हम vertebral sternal ribs भी केते हैं एक वो नाम होता है लिख लो बच्यों याद रखो फिर 8th, 9th, 10th pair of ribs पीछे तो vertebral column से ही जुड़ी है लेकिन आगे वो 7th rib की cartilage से जुड़ी ना कि directly sternum से पीछे vertebral column से जुड़ी है आगे sternum से ना जुड़कर 7th rib की cartilage से जुड़ी है cartilage के लिए word यूज करते हैं condro तो उनको हम vertebral condral ribs भी कहते हैं और उनको हम false ribs भी कहते हैं बच्चों तो आगे बढ़ते हैं बच्चों तो यहां पर क्या के रिए इंसियार्टी की हमारी जो रिप से टू आर्टिकुलेशन सरफेसे और इस जुड़ से गयाने की पीछे वाली तरफ हैंस कॉल यह विन आपको बता दिया फर्स सेवन पेर्स और रिप्स को क्या केते हैं बच्चों ट्रू रिप्स कहां पर पीछे कहां जुड़ी विए वर्टीब्रा से और आगे किसे जुड़ी विए स्टर्णम से यह पता दिया हाई-लाइन-कार्टिले से काम की चीज़े वो हम हाई-लाइट कर रहे हैं बच्चों वर्टीब्रो कॉंट्रल और फोल्स रिप्स यही आप से डिरेक्ली पूछा जाएगा और लास्ट टू पेर्स जो हैं बच्चों इनको हम क्या बोलते हैं इस और हमारा हार्ट प्रोटेक्टेड होते हैं और इसको ह जी राती है तो यह आप देखोंगे बच्चों तो आगे इस टर्नम साइड में रिप्स पीछे वर्टेब्ल कोलम एक पिंजरा बन गया जिसमें हमारा हार्ट है हमारे दोनों लंग्स हैं इसको हम रिप केज कहते हैं तो बच्चों यह तो बात हो गए हमारे एकजियल स्केल जित्लमाे वो अलड़ी मैं आपको बता चुकर हूं हो अफर अपर लिंग में हर अथ में 30 दोनों में मिला के 60 अब पहले अपर लिम कि बात करें तो हर अपर लिम में कौन कौन सी बान्स और कितनी होती है वो मता रहा हूं आपको जो हमीरा आर मुवाला पार्ट ये वाला ज 4RM वाला पार्ट है बच्चों इसमें 2 हड़िया होती है. अंगुटे की तरफ तो होती है. बच्चों, radius और little finger की तरफ होती है. बच्चों, कौनसी? अलना, तो एक radius, एक अलना. उसके बाद फिर बच्चों, जो हमारा wrist वाला पार्ट है, इस wrist वाले पार्ट में 8 हड्डियां होती छोटी छोटी इनको हम क्या क्यते हैं कारपल्स क्या क्यते हैं बच्छों कारपल्स कितनी 8 ठीक इनके नाम आपसे नहीं पूछे जाते हैं फिर भी यदि नाम जानने हों तो YouTube पर ही already चैनल पर एक वीडियो डाला हुआ है जिसमें कार कारपल्स के नाम याद रखने के लिए मैंने ट्रिक बता रखिए इसने हलता टिंडे पका तेरे टिंडे कच्छे हैं देख लेना यहाँ पर अभी उसके लिए टाइम वेस्ट नहीं करेंगी क्योंकि क्वेशन नहीं आता है बहुत rare या rarest of rare चांसे की नाम ओफ कारपल्स के बाद बच्चों जो पाम वाला हतेली वाला पार्ट है इसमें पांच हड्या होती है एक थम के लिए फिर एक हमारी इंडेक्स फिंगर के लिए फिर इसके लिए मिडल फिंगर के लिए बच्चों फिर रिंग फिंगर के लिए और फिर एक लिटल फिंगर के लिए इनको हम क थम टू लिटल फिंगर इनकी numbering करते हैं अपन जैसे थम की तरफ जो metacarpal होगी ये first फिर ये second, third, fourth, fifth ऐसे पांच नमबर देते हैं इनको हम फिर जो हमारी fingers और थम है बच्चों हर finger में आप देखो कि creases present होती है तो बच्चों यहाँ पर एक हड़ी फिर ये एक हड़ी एक की बारा और अंगुटे में दो ही होती है इनको हम किते हैं phalanges phalanges तो plural phalanx phalanx singular तो एक हाथ की उंगलियों में और थम में मिला कर कितने phalanges होते हैं बच्चों 14 phalanges होते हैं तो phalanges 14 और इनकी numbering अपन किदर से करते हैं बच्चों इनकी numbering again अपन थम की तरफ से करेंगे तो पेले थम में तो दो ये फिर 3 फिर 3 फिर 3 फिर 3 फिर 3 इस तरह से इनको अपन mention करते हैं total एक हाथ में कितनी बहुंस होगी बच्चों एक दो तीन आठ प्लस तीन ग्यारा प्लस पा स्वीन मां आगें बच्चों की बात समझ में clear है जिस यह वक्रत करेंगे की अन्दर किद्य क्योंग सी और प्रेंगे दो destroy एक दोसको हम कहते हैंleh्यार भी म करें होती है फिर बच्रों यहाँ पर थोड़ाँ साभ एक extra bone आ गई जो गुटना वाला knee joint वाला part होता है बच्रों वहाँ पर एक extra bone होती है जिसको हम कहते है पटेला क्या कहते हैं बच्रों पटेला या knee केप भी उसको हम कहते हैं धक्कन मनाती है नीके उपर इसको अगें एक होती है फिर बच्चों जो हमारा लेग वाला पाटे गुटने के नीचे वाला पाट वहाँ पर दो बोन्स होती है हमारे अंगूठे की तरफ पेर के अंगूठे की तरफ जो बोन्स होती है उसको हम कहते ह यह उनको टार्सल्स केते हैं लेकिन वहाँ पर वह सेवन है एट नहीं है तो कोई बात नहीं यहां एक कम हुई लेकिन एक एक्स्टा भून भी तो आगी यहां पर होगी अभी तक नंबर उतना ही चल रहा है जितना इधर था टोटल तो फिर जैसे यहां पर मेटा टार्सल्स होती है सोल वाले रीजन में बच्चों उतनी होती है जितनी वहाँ पर वैसे नंबरिंग भी करते हैं पांच ठीक हम उठे से लिटल टो की तरफ ग्रेट टो की तो कितना हो जाएगा 60 टोटल नंबर ओंस इन बौत लोवर लीम्स मिला कर कितनी हो जाएगी साट हो जाएगी 6060 कितनी हो बच्चों 120 होगे अब अपन वह आपास से किस पर आ जाएंगे बच्चो डीग्राम पर आ जाते हैं वाले रीजन में फीमर फिर घुटने पर एक आगे केप बनाती है पटेला नी केप फिर बच्चों फो लेग वाले पार्ट में टीबिया और फिबुला फिर एंकल पे टार्सल सौल में मेटा टार्सल स्टोस में फेलेंजेस प्रेजेंट होती है अब गर्डल्स की भी बात कर से जोड़ रही है बच्चों उनको हम क्या बोलते हैं पेक्टोरल गर्डल और शॉल्डर गर्डल भी बोला जाता है पेक्टोरल गर्डल और शॉल्डर गर्डल कौन-कौन सी बॉन्स मिलकर बनाती है इसको बच्चों एक तो स्कैपुला और दूसरी क्लेवीकल अब कैसे य हमारा अपर लिंबे बैस इसमें ये जो पार्ट बंड ये जो बोण ऐस में अपर बेक में एक ट्रैंगुलर देञा इनन जिसमें इस कटाम में आगे की तरफ एक छोटा सा डिपरेशन सोकैट लाइक चीजे जिसमें हमारी हुमरस का जो head है वो joint बना लेता है इस तरह से और moment हो सकता है इसलिए हमारे हाथ का सारा moment होता है बच्चों है नहीं सारे moment हम कर सकते हैं क्यों हमारी हुमरस का जो head है यहाँ पर जो head है वो हमारी scapula में जो socket है उसका अंदर जोएंट बना रहा है यहां पर कौन सा जोएंट बन रहा है बॉल एंड सोकेट जोएंट इसको कहते ही बॉल एंड सोकेट जोएंट है आगया भी आपन देखेंगे बच्चों और इसमें सारे मुवमेंट्स पॉस्यूबल हैं तो एक तरह से US किस से जुडगी, इस के पॉला से जुडगीventud अब बच्चों के पुला में आप यहां पर देखोगे यह थोड़ा सेमें बड़ा कर देता हूं स्को झालर चेंज कर लेते हैं यह जो प्रॉसेश है आगय की तरफ एक प्रॉसेश निकला होता है इसको बच्चों हम chain प्रोसे से क्या जुड़ी होगी है हमारी collarbone clavicle का बाहर वाला end ये clavicle है बच्चों ये यहां जुड़गी और clavicle का जो अंदर वाला end है ये किस से जुड़ा होता है बच्चों sternum से जो की egg gel skeleton का part है जो ribs से ultimately verteble column के साथ rib cage बना रहा है हुआ है तो बच्चों humorous का head जुड़ा इसके साथ with a socket of scapula ये जो यहां पर socket होता है इसको हम कहते हैं बच्चों glenoid cavity क्या कहते हैं इस socket को glenoid cavity तो glenoid cavity के साथ क्या बन रहा है बच्चों ball and socket joint बना रहा है head of humorous तो humorous जुड़गी scapula का acromion process जुड़गा clavicle से clavicle जुड़गे sternum से इस तरह से clavicle और scapula ने मिलकर हमारे एक हाथ को हमारे excele skeleton के साथ जोड़ दिया ये हमारा right pectoral girdle हो गया इस तरह से left भी होता है right में दो bone से girdle में scapula और clavicle left में भी दो है total 4 हो गई जैसा कि मैंने आपको पहले बोला अब बात कर लेंगे बच्चो किस की हम बात कर लेंगे इसकी pelvic girdle की pelvic girdle में आप देखो बच्चो जो हमारी thigh में bone है femur इसमें भी जैसे head of humerus था वेसा ही part है बच्चो और यहाँ पर यह किसके साथ यहाँ पर भी एक पोकेट है किसमे pelvic bone में बच्चो है ना pelvic bone क्या होती कॉक्जल bone भी कहते हैं हमारे hip region में जो bone है जो किसको किस से connect कर रही है बच्चो हमारे lower limbs को एक्जल skeleton के साथ उसको हम hip bone या pelvic bone या boxer bone केते हैं दोनों तरफ एक एक होती है fetal life में यह तीन पार्ट में divided होती है बच्चो एक होता है ileum वाला पार्ट दूसरा होता है pubis वाला पार्ट तीसरा होता है istium वाला पार बच्चो तो जो उपर का broad part है यह तो ileum है ठीक है फिर जो आगे की तरफ आ रहा है यह pubis है और जो पीछे की तरफ नीचे जा रहा है बच्चो देट इस istium आप सिर्फ याद रख लो तीन पार्ट में डिवाइड होती फिटल लाइफ में बाद में जाकी तीनों पार्ट आपस में फ्यूज होकर एक सिंगल बोन बन बनाता है है इसमें को कह बॉलते हैं और यहाँ पर भी बनेगा बच्चों Hi, B जोइंटRa बनेगा आ गई बात समझ में ठीक है तो फीमर तो फिमर जुड़ गई विद्धी 60 वुलम के विटी ऑफ रेजीव पॉर यह, hip bone किस से जुड़ती बच्चों यहाँ पर sacral bone के साथ जुड़ती है ठीके यहाँ बन जाता है कौन सा joint sacral ilayak joint याने की जो ileum part है hip bone का वो sacrum के साथ joint बनाता है sacrum किसका part है vertebral column की vertebral column किसका part है excele skeleton का तो हमारा जो lower limb है वो भी इस pelvic bone के through किस से जुड़ गया है हमारे excele skeleton के साथ जुड़ गया है बच्चों तो यह क्या कहलाएगा pelvic girdle और hip girdle इसमें एक pelvic bone इधर एक pelvic bone इधर total two bones होती है तो 120 bones तो upper और lower limbs में होगी चार pectoral girdles में होगी दोनों तरफ के और दो hip girdles में होगी तोटल 126 bones are there in the appendicular skeleton अब देख लेते हैं कि भई ncrt क्या बोल रही है सारी चीज़े मैंना आपको समझा दिये बच्चों ठीक है so the bones of the limbs along with their girdles constitute the appendicular तो girdles के साथ साथ जो हमारे limbs की bones होती है वो मिला कर appendicular skeleton मनाती है बच्चों each limb is made up of 30 bones the bones of the hand are humorous यह सारा आपने देख लिया इसको mark करने की वापस से जरूरत नहीं है बच्चों आपको ठीक है अलना कार्पल्स रिस्ट बॉन्स एटी नंबर मेटा कार्पल्स इनको वापस से थोड़ा से छोटा कर लेते हैं एंड फेलंजेस ठीक फिर फीमर जो पेर की बहुंस है वह आपको बता रखिए बच्चों सारी अपने देख लिए वापस से कुछ भी हाइलाट करने की जुड़त नहीं है सारी चीज में आपको बता दी फिर पेक्टोरल और फेल्वी गड़ल की बात करिए यह यहां पर कर लो कि प्रेक्टोरल गड़ल में एक तो क्लेविकल आती और एक स्केपुला आती है इसकेपुला कैसी में आपको बता दिया पीछे की तरफ एक ट्राइंगुलर बोन होती है बच्चों डॉरसली प्रेजेंट है अपर बेक में अप थोरेक्स बिट्वीन दी सेवन्थ यह इंपोर्टेंट है यह इदि अपन रिप्स के आप से देखें तो इसकेपुला कहां से कहां तक एक्सेंट करती है बच्चों हमारी दूसरी रिप्स से लेकर हमारी जो सेवन्थ रिप है आगे वही लोकेशन किसकी हमारी स्केपुला की ठीक है पीछे की तरफ और बच्चो वह चीज आपको यहां पर नहीं दिखे कि जो मेंशन कर दी एक्चुली यह जो स्केपुला होती है पीछे की तरफ इसमें एक प्रोसस निकलावा होता है जिसको हम स्पाइन केते हैं जो अपन ऐसे करते हैं हाथ को तो यह कई लोगों में जो बिल्कुल पतले होत जाता है यहां पर उसको हम स्पाइन केते हैं बच्चो तो क्योंकि यह डाइग्राम में मेंशन नहीं है तो इसको आप माक कर लो और अच्छे से स्टार लगा लो पूछा जासकता है इसी चीज़ें ज्यादा पूछी जाती है जिनके बारे में इंस्याटी ने लिख तो दि अंच्छों यह डाइगा लो और इसको माक कर लो three star पिर बच्चों the clavicle articulates with this किसके साथ acromion के साथ यह तो मेंना आपको बता दिया the clavicle articulates with this below the acromion is a depression called the glenoid cavity यह भी मैंना आपको बता दिया which articulates with the head of the humorous to form the shoulder joint each clavicle is a long slender bone with two curvatures this bone is commonly called the collar bone clavicle क का यह बारे में mark कर लो बच्यों कि विय जो Individual है यह long bone है इसमें भी दो curvature है उसको आफलर बन भी कहते हैं देखो यहां पर दो curvature कैसे है के अंदर इधर आगे से string फिर आगे से convex Two curvature present है है बार्टो को एवी जए बात समझ में क्लेयर है पेक्टोरल गडल की बात ही लास्टली जो अपेंडिकलर स्कल्ट में वो है पेल्विक गडल अब जहां पर यह तीनों पार्ट मिलते है वहाँ पर एक डिप्रेशन बन जाता है जिसको मैं सिटाबुलम केते हैं तो यदी क्योशन आजाए कि भी एक्टाबुलम जो डिप्रेशन है जिसमें head of femur fit होता है joint बनाता है ball and socket joint यह एक्टाबुलम कौन-कौन से parts of hip bone से बनाया है तो तीनों parts का contribution होता है कुछ पार्ट इसमें ileum का है कुछ पार्ट pubis का कुछ पार्ट ischium का भी है बच्चों so at the point of contact or fusion of the above bones there is a cavity called acetabulum to which the thigh bone articulates mark कर लोग जो important है आगे बात समझ में the two halves of the pelvic girdle meet ventrally to form the pubic symphysis containing fibrous cartilage very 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 important ठीके क्या के राहे हैं अपर the two halves of the pelvic girdle meet ventrally to form the pubic symphysis containing fibrous cartilage इसकी बात बच्चों या इसकी significance का है वो मैं आपको बता देता हूँ पहरे तो इसको five star mark कर लो question आता है यहां से pubic symphysis क्या होता है बच्चों देखो दोनों जो pelvic bonds है ये इधर की pelvic bond ये इधर की pelvic bond आगे की तरफ pubis होता है बच्चों इसमें दोनों की pubis आगे आकर यहां पर एक joint बनाती है और जहां पर इक joint बनाती है इन दोनों की बीच में cartilage होती है fibrous cartilage तो याने कि ये cartilaginous joint हो गया दोनों तरफ की pelvic bonds आगे की तरफ इनके pubis वाले पार्ट से जुड़ी होती है दोनों की pubis पार्ट आप उसमें जुड़ी होते है लेकिन एक cartilage के थुरू ये joint किलाता है pubic symphysis पीछे की तरफ तो जो हमारी pelvic bonds से वा sacrum से जुड़ी वी है ये ileum वाला पार्ट ये ileum वाला पार्ट पीछे बीच में sacrum है उससे जुड़ी वी है तो uterus इस cavity के बीच में present है uterus जैसे जैसे बड़ा होगा because of the developing child तो बच्चों क्या होगा ये जो pelvic bonds है ये जो sacrum ये सब stretch होंगे इनके joints stretch होंगे जिसकी वज़ासे इन joints पे injury होने की chances हो सकते हैं प्लस बच्चा भी जब निकलेगा बाहर during delivery तो इसी cavity से होता हुआ वज़ाने से होता हुआ बाहर आएगा तब भी stretching होगी इन joints की तो इन joints का elastic और flexible होना बहुत जरूरी है और भगवाने इसलिए ये जो pubic symphysis joint है यहाँ पर directly bone से bone को जोड कर बीच में cartilage डाल दी cartilaginus joint बना दिया क्योंकि cartilage relatively pliable होती है elastic होती है flexible होती है in comparison to bone plus बच्चों during pregnancy एक हार्मोन निकलता है relaxing जो इन सारे joints को बहुत ज़दा flexible बना देता है जिस कारण से जब बच्चे की growth होती है या delivery होती है तो easily ये सारे joints stretch कर जाते हैं और बच्चे को कोई injury या मदर के joints को कोई injury नहीं होती तो pubic symphysis की importance क्या है it helps in easy delivery of baby आ गई बात समझे हैं पूछा जा सकता है बच्चों ठीके तो ये तो होगी सारे bones को अब बच्चों ये सारे bones आपस में जुड़ी होती है with the help of joints ठीके joints हमारी body के वो पार्ट है जहां पर दो bones आपस में या दो से ज़्यादा bones आपस में जुड़ती है ज़्यादा तर joints पे movement होता है mobile होते हैं लेकिन जरूरी नहीं कि सारे joints mobile हो कुछ joints पर motility motility word तो थोड़ा गलत हो जाएगा लेकिन mobility याने कि movement नहीं होता for example हमारे cranium में बच्चों जितने भी cranial bones है वो आपस में fibrous tissue से जुड़ी हुई है और वहाँ किसी तरह का कोई movement नहीं होता बिल्कुल fix joint होता है बच्चों fibrous joint इनको कहते हैं तो बच्चों joints can be immovable also clear है तो देख लेते हैं बच्चों joints के बारे में भी तो what are joints actually joints are essential for all types of movements involving the bony parts of the body लेकिन सारे joints में movement होई जरूरी नहीं है मैंना आपको बता दिया locomotory movements are no exception to this जितने भी movements से सब में joints का role होता है चाहे वो locomotory हों चाहे non locomotory हो joints are points of contact between bonds कई जगह पर bonds और cartilage के बीच में होता है जैसे भी आपने pubic symphysis की बात करी थी ribs की बात करी थी जब वो इस tandem से जुड़ती है तो bones के बीच का point of contact दो bones है दो से ज़्यादा bones आपस में जुड़ रही है जहां पर या point of contact between bones and cartilage is called as joint बच्चों force generated by the muscles is used to carry out movement through joints where the joints acts as a fulcrum तो बच्चों जैसे अपन elbow joint की बात करें तो यहां पर joint fulcrum का काम कर रहा है मालनों मैं कोई चीज उठा रहा हूं तो वो load है बच्चों और उस load को उठाने के लिए force कौन generate कर रही है मेरी muscles कर रही है तो force तो मेरी muscles generate करेगी load इस तरफ है और जिस fulcrum के along यह काम होगा liver का का काम कर रही है मेरी bone यहां पर ठीक है तो यह liver का जो movement होगा जिस fulcrum के point के या axis के along बच्चों वो कौन बना रहा है मेरा joint तो joint किसका काम करता है बच्चों फulcrum का काम करता है important है पूछा जा सकता है थोड़ी से physics आ गई यहां पर है ना आप भी सोच रहोंगी क्या सर biology में physics पिछा नहीं छोड़ रही है ना biology पढ़ते होगी फिजिक्स आगी कोई बात नहीं फिर the moability at these joints vary depending on different factors joints have been classified into three major structural forms namely fibrous तो तीन तरकी joints होते हैं बच्चों ठीक है कौन-कौन से fibrous होता है cartilaginus होता है और synovial होता है तो first fibrous second cartilaginus तीसरा synovial तीनों के बारा में देख लेते हैं fibrous मैंने अल्रेडी बता दिया बच्चों हमारी cranium की जो bonds है इनके बीच में fibrous tissue के joint से कोई movement नहीं होता fixed joints है बच्चों तो fibrous joints do not allow any movement this type of joint is shown by the flat skull bonds which fuse end to end जितनी भी skull bonds है वो fibrous tissue से जुड़ी हुई है बच्चों कोई movement नहीं होता है important है पूरा का पूरा mark कर लो और highlight कर लो ठीक है cartilaginus joint इसके example ओलेडी अपनने देख ले बच्चों the bones involved are joint together with the help of cartilage यहां पर cartilage दो bonds को जुड़ने में मदद कर लिये जैसे ribs को sternum से दो वर्टीब्रा के बीच में इंटर वर्टीबल डेस्क प्यूबिक सिंफाइस पर सारे cartilaginus joint है बच्चों the joint between the adjacent vertebra in the vertebra column is of this pattern and permits limited movements example आपको बता दिया था मैंने और इसके वरे से movements होते हैं यह भी मिन आपको बता दिया था अब बच्चों सबसे ज्यादा common joints हमारी body में और सबसे fibrous tissue की covering इसको बंद करके रखती है एक कमरा बन गया यहां पर ठीक है और इसको हम कहते हैं बच्चों what joint capsule तो एक capsule के अंदर है यह पूरा का पूरा joint दोनों हड्यों के ends है इस capsule के अंदर है और इस capsule के अंदर एक membrane होती है synovial membrane जो एक fluid secret करती है बच्चों और उस fluid को हम क्या कहते है synovial fluid कहते हैं ऐसे joints जिनकी अंदर यह synovial fluid होता inside the joint capsule which is secreted by the synovial membrane उनको हम synovial joints कहते हैं बच्चों आगे बात समझ में clear है तो अब यह synovial joints होते हैं बच्चों यहां पर एक और चीज़ याद रखना कि यह जो ends होते है न बॉन्स के इनके ends पर मालो यह उपर की बॉन यह नीचे की बॉन यह यहां पर joint बना रही है अब बच्चों जब भी movement होगा तो इनके यह surfaces जो joint बना रहे हैं यह आपस में टक्रा सकते हैं अब बॉन्स तो hard होती है यह hard surface आपस में टक्राएंगे तो damage हो सकते हैं तो भगवान ने क्या करा है इन दोनों surface पर cartilage की पतली सी layer दे दी है highline cartilage की इसको हम कहते हैं articular cartilage तो बच्चों दोनों surface पर cartilage की covering होती है जिसको हम कहते हैं articular cartilage जो की highline type की cartilage होती है यह synovial joint का एक structure है basic structure तो synovial joints are characterized by the presence of a fluid called synovial fluid किसमे होता है बच्चों synovial cavity के अंदर between the articulating surfaces articulation का मतलब joint बनाने वाले surfaces of the two bones such an arrangement allows considerable movement अब इस fluid का क्या काम होता है ही चिकना होता है इसमें main component mucopoly sacride carbohydrate hyaluronic acid जो के slimy nature का होता है और इसका काम क्यों क्यों होता है lubrication इन दोनों bones के बीच में friction को कम करेगा articular cartilage भी friction को कम करेगी बच्चों ठीक है these joints help in locomotion and many other movements ठीक अब यह कौन-कौन से type के होते है इन में एक तो होता है बच्चों ball and socket joint a mark कर लूँ देख लिए example अपने between humerus and pectoral girdle फिर hip joint भी उसी का example है hinge joint बच्चों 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 सारे type के moments possible है कई moments होते हैं बच्चों या पढ़तों है यह वाला ठीक है और कोई moment possible नहीं है तो ऐसा joint जिस पे सिर्फ एक ही एक्सिस के along moment possible है उसको हम क्या केते हैं बच्चों hinge joint elbow joint और knee joint इसके example है तो एक तो knee joint हो गया बच्चों प्लस elbow joint भी इसका example होता है hinge joint यह सब synovial के types हैं तो यह हो गया beat c type synovial में pivot joint pivot कैसे याद रखोगे वो सारे joint जहां पर rotatory moment होता है बच्चों चीक है तो बच्चों जब हम ना बोलते हैं ऐसे और आपकी तो आदत होती है पेरेंट्स कोई काम बोलें ना टीचर्स बोलें पढ़ लो ना हाँ भी कर लिया करो तो बच्चों जो ना वाला moment होता है यह rotation हो रहा है यहां पर एसे मेरी गर्दन का यह कैसे हो रहा है यह joint बनता है बच्चों मेरी c1 और c2 बताया थे ना atlas और axis बोलता आगे काम आएंगे यह joint निकलाता है atlanto axial joint इसमें क्या होता है बच्चों नीचे c2 जो है उसको axis कहते हैं अपन axis vertebra उसमें उपर की तरह प्रोसेस निकला होता है odontoid process यह process किसके साथ joint बनाता है उपर वाली c1 vertebra atlas के साथ और c1 किस से जुड़ी वी उपर long यह c1 rotate होगी तो साथ में मेरी खोपड़ी भी rotate होगी तो atlas और axis c1 vertebra c2 vertebra के बीच में जो joint बन रहा है with the help of odontoid process of the c2 vertebra इस joint क्याते है atlanto axial joint जिस पर यह 9 moment होता है which is an example of pivot joint pivot पर rotatory moment होता है तो between atlas and axis फिर fourth type है कि d type का joint synovial में synovial का example है gliding joint बच्चों किसके बीच में between the carpals तो हमारी wrist के अंदर बच्चों जो carpals है ankle में जो tarsals है और मैंने बोला था vertebra में भी कुछ process होते हैं उनके बीच में भी यह gliding joint होता है gliding joint को आप कैसे समझोगे moment तो होता है लेकिन बहुत कम कैसा moment बच्चों ठीक है तो बच्चों आपने देखा हो कि जब आप train में बेटते हो तो जब train चलती है तो एक moment ऐसे होता है लगातार ऐसे होता रहते हो लेकिन क्या यह जो moment होता है इससे आप सरक कर अपनी 62 नंबर की हो ना बहुत स्लाइट मोवेंट होता है बिलकुल इतना सा ही moment कार्पल के बीच में और ठाक्स के बीच में होता है इस तरह के जॉइंट को साइनल जॉइंट को हम क्या करते है बच्चों ग्लाइडिंग जॉइंट के ते हैं और जो फिफ्ट का एक्जाम्पल है सानवल में जो आपको याद रहना है that is saddle joint एक ही example आपको याद रहना होता है इसमें that is what बच्चों हमारी wrist में कारपल और हमारे अंगुठे की metacarpal के बीच का जो joint है ठीक है इस metacarpal को हम क्या कहेंगे first metacarpal तो first carpo metacarpal joint is an example of saddle joint यह एक तरीके का less developed ball and socket joint माना जाता है यहां पर carpal तो bone का काम करती है किसका ball का कारपल किसका काम करेगी ball का जैसे humerus का head था और जो यहां पर metacarpal होती इसमें depression होता है छोटा सा वो socket का का काम करता है लेकिन ना तो socket अच्छे से developed है ना बोल अच्छे से developed है less developed type of ball and socket joint होता है बच्छो saddle joint तो between carpal and metacarpal of thumb are some examples of the synovial joints इतना ही आपको याद रखना है इससे ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है पूरा का पूरा highlight करेंगे बच्छो बहुत important है synovial joint वाला topic फिर lastly इस chapter में जो बच्छा है that is disorders of the musculoskeletal system दोनों systems के disorders है सबसे पहले बच्छो myasthenia gravis autoimmune disorder है ऐसा disorder जिसमें हमारा immune system हमारे ही किसी tissue की against antibody बना कर उसको destroy करने लग जाता है यहाँ पर antibodies किसके against बनती है बच्छो मैंने आपको mechanism of skeletal contraction समझाया था skeletal muscle contraction का sliding filament theory वहाँ मैंने आपको बताया था कि जो सार को लेमा होती है plasma membrane of the skeletal muscle cell उस पे receptors होते हैं जो protein के बना होते हैं इस disorder में उनी receptors के against antibody बनती है और उनको destroy करती है यदि वही destroy होने लग जाएंगे तो भी एस्टायल कोलिन जुडेगा किसके साथ और एस्टायल कोलिन जुडेगा नहीं तो skeletal muscle fiber में electrical activity generate नहीं होगी और वो नहीं होगी तो हमने पूरा mechanism डिटेल में पढ़ाता contraction नहीं होगा तो मायस्थेनिया ग्रेविस जीन लोगों में होता है उनमें muscles का contraction weak हो जाता है यदि receptors बहुत ज्यादा नंबर में डिस्ट्रो हो जाएं तो complete paralysis भी हो सकता है कम डिस्ट्रो होंगे तो पहले weakness होगी फटीग होगा आगे यह बात समझ में clear है बच्चों में चीज याद रखनी ओटो immune disorder होता है muscular dystrophy दूसरा disorder बच्चों यह genetic disorder है gene defect की वजह से होता है कौन से gene में defect की वजह से वो gene जो किसको code करता है बच्चों एक तरह के protein को बनाने वाला जिस protein को हम कहते हैं बच्चों डिस्ट्रोफिन protein तो बच्चों हमारी और इस डिस्ट्रोफिन को मनाने वाला gene जब defective होता है तो there is progressive degeneration जो skeletal muscle से वो degenerate होने लग जाती है और इस disorder को हम कहते है बच्चों muscular dystrophy gene defect की वजह से हो रहा है genetic disorder है थर्ड जो defect disorder आपको याद रहना है तो skeletal muscles का contraction disturb हो जाएगा there will be irregular rapid contractions stage rapid contractions of the skeletal muscles और उस disorder को हम कहते है बच्चों टेते नहीं तेरा rapid spasm जब किसी muscle का बहुत strong और painful contraction होता तो उसको हम spasm कहते है बच्चों wild contractions कहते हैं तो इस disorder में तेरा rapid spasm wild contractions in the muscle क्यों हो रहा है because blood में calcium level low गया जिसकी विज़र से muscle contraction की physiology बिगडगी है फिर arthritis आर्थ्राइटिस आर्थ्रो रेफर्स टु जॉइंट आर्टिस रेफर्स टु इंफ्लेमेशन किसी भी कारण से किसी भी जॉइंट में सूजन आ जाए तो उसको हम arthritis कहेंगे that is inflammation of joints बढ़ापे में देरे-देरे इस डेमेज होते हैं तब भी ऐसा होता है उसको हम कहते हैं osteoarthritis एक autoimmune disorder होता है जो हम human health and disease पढ़ता है rheumatoid arthritis उसमें जो synovial membrane थी बच्छो उसके against antibodies बनने लग जाती है अगें वहाँ पर भी साइनेबल joints के अंदर सूजन आ जाती है उसको हम कहेंगे rheumatoid arthritis हो एक autoimmune disorder हो गया ठीक है तो अलग-अलग type की arthritis हो सकते हैं कोई गिर गया चोट लग गई जिसकी वज़े से गुटने में सूजन आ गए traumatic arthritis trauma की वज़े से हुआ है बई चोट लगने की वज़े से हुआ है ठीक ह कमजोर हो जाती है old age में देखने को मिलता है बच्चों यह disorder age related disorder है है ना क्यों होता है जैसे जैसे age बढ़ती है बच्चों तो bones में भी जो regeneration या replacement repair की जो capacity है वो repair की capacity तो हो जाती है कम और damaging जो rate है वो बढ़ जाती है तो rate of damage जादा हो गई repair की rate कम हो गई तो धिरे-धिरे bones का जो mass है वो कम होने लग जाता है density कम होने लग जाती है fracture होने की chances बढ़ जाते हैं बच्चों females में यह चीज़ जादा देखने को मिलती है जादा severe होती है common होती है after menopause जब menstrual cycles रुख जाती है in the age of 45 to 50 years क्यों बच्चों क्योंकि menopause में ovaries non-function हो जाती है 45 से 50 साल की age में females में menstrual cycle रुख जाती है उसका menopause केते हैं तब ovaries अपना काम करना बंद कर देती है जब ovaries अपना काम करना बंद कर देती है तो ovaries से एक हार्मोन निकलता है जब तो वो function होती estrogen जो females में हड्यों की मजबूती के लिए भी जरूरी होता है तो females में एक तो age related जो कारण था कि repair की rate कम होगी वो तो ही साथ में मीनopause के बाद estrogen level भी कम हो जाता है इस कारण से दोरी चोट हो रही है यहां तो दोरे कारण के कारण osteoprocess ज्यादा severe और ज्यादा common देखने को मिलता है और ऐसे females में के बार इसको treat करने के लिए estrogen भी दिया जाता है लास्ट बच्चो जो आपको याद रखना disorder में that is gout वच्चो गाउट एक metabolic disorder एक general term है again किसके लिए बोलते हैं ऐसा disorder जिसमें किसी भी कारण से body में uric acid का level बढ़ रहा है uric acid nitrogen containing waste material है चीक है अब यह uric acid जब भी body में बढ़ता है तो अलग-अलग organs में और body parts में deposit होता है जहां भी deposit होएगा वहां पर ये inflammation करता ह सूजन पेदा करता है दर्द पेदा करता है यदि यह joint में deposit हो जाएगा तो वहां पर सूजन करेगा inflammation करेगा वह क्या हो गया arthritis किसकी वज़ह से हो रहा है uric acid deposition की वज़ह से uric acid के level के बढ़ने की वज़ह से इसको हम किते हैं गाउट तो ऐसा arthritis जो gout की वरिए से होता है उस देख लेंगे previous year में जो आए हुए हैं सबसे पहले नीट 2018 का which of the following hormones can play a significant role in osteoporosis मैंने आपको बता दिया बच्चों estrogen तो आपको पता है ही सही पेरा थारेड हार्मोन भी कर सकता है बच्चों क्यों क्यों क्योंकि पेरा थारेड हार्मोन हमारी बोडी में केलशियम मेटाबॉलिजम को रेगुलेट करता है और पेरा थारेड हार्मोन का disturbance होगा तो बोन्स के अंदर केलशियम का डिपोजिशन भी डिस्टर्ब हो सकता है तो यह दोनों इसका रोल नहीं होता वो तो कैसे क्रॉस ब्रीज कैसे टूटेगा जब एक नहीं एटीपी आकर जुड़ती है यह अपन पढ़ चुके हैं जब केलशियम ट्रोपनिन सी सब यूनिट से जुड़ता है तो ट्रोपनिन में स्ट्रॉक्ट्रल चेंज होते हैं वह बाहर रोटेट करता है और एक्टिव साइट्स होती है बच्चों ठीक है तो फॉर्थ भी एक बार देख लेते हैं प्रिवेंट्स दिफॉर्मेशन जरूर देखा करो फिर नीट 2019 का देख लेते हैं बच्चों मेच दे फॉलोइंग ज इदे ऊंपल दे रहे और इधर क्या रहे हैं बच्चो अपको इदर तो नाम दे दी हैं उनके एक्जाम्पल सरके मेच करना है ग्लाइडिंग ज्पर इक्जामबल र Watts क्षकता बच्व सेडल मेच उस到 यह तो फ्लोटिंग होती है आगे कहीं नहीं जुड़ती सारी की सारी स्टर्णम से नहीं जुड़ी होती आंसर वन ही होगा फिर बच्चों 2020 के पहले 19 में एक और क्वेशन देखो किदने क्वेशन आ रहे हैं हर साल फिर 2020 में जुड़ी के अंदर यूरी के अंदर यूरी के अंदर का अक्यूमिलेशन होता है और अंसर क्या होगा एक थर्ड है बी का फिर्स है सी का सेकंड है और डी का फिप्ट ठीक है चलो सही में चो रखा है सेकंड ही इसका आंसर होगा सेवन्थ लास्ट क्वेशन आज के लिए बच्चों में फॉलोइंग कॉलम्स से लेक्ट ऑप्शन तो यहाँ पर फ्लोटिंग रिप्स दो नॉट कनेक्ट विद दी स्टनम एक्रोमियन क्या जुड़ता है एक्रोमियन प्रोसे से क्लेविकल इसके पुला सेकिंड से सेवन्थ रिप के बीच में होती है गलिनोट केविटी देखो बच्च लेए अच्छे से सारी चीज़ा पढ़ोगे तो सारी क्वेशन बहुत इसली निकल जाते हैं ठीक है So with this we have completed yet another chapter of NCRT that is locomotion and movement बच्चों इस तरह से लगातार हमारी जड़नी चालू रहेगी अपने को पता है नीट 2021 की डेट आज की है 12 सितंबर को है अभी से पूरे दो महीने है उसके पहले बच्चों ये संपूर्ण सिरीज आपकी पूरी complete हो जाएगी तो इसको follow करते रहोग तो biology की चिंदा करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है biology आपकी हमारे साथ ही complete हो जाएगी ठीक है लेकिन जिसा कि मैं हर बार आपको बोलता हूँ यहां पर हम NCRT तो 100% कवर कर रहे हैं 10% हम NCRT के बाहर का भी cover कर रहे हैं लेकिन अभी भी बच्चों बहुत सारी ऐसे चीज़े के बार पूछ ले रहता है जो यहां पर अपने डिसकस कर पा क्योंकि इतनी सारी चीज़ों को डिसकस करने का टाइम अभी अपने पास यहां नहीं है बच्चों है ना यहां पर हमारा main motive कि हम NCRT तो पूरी cover कर ले प्लस जो बहुत most important beyond NCRT चीज़ें वो cover कर ले लेकिन जिन बता चला है कि कौन-कौन से topic यहां पर नहीं है वहां पर extra उनको देख लिया करूं इससे complete चीज़े cover हो जाएगी और फिर वहां पर जो आपको topic wise test दिये होते हैं हर topic का एक test होता है बच्चों ठीक है वो कर लिया अगर उससे पूरा chapter cover हो जाता है और बिल्कुल पक्का हो ज आए वो सब्सक्राइब परें अल बेस्ट फों एंटार इसरेल टीम टेक केर गुड़ बाई